नमस्कार शाथियू, आज मैं आपको सीटेट के मोस्ट इंपोर्टेंट कुस्टेंज के बारे मैं डिस्कस करूँगा, सीटेट के मोस्ट इंपोर्टेंट कुस्टेंज कौन-कौन से हैं, बिसिकली सोसल स्टुडीज के बारे मैं बात करूँगा, लाइक पेपर, सीटेट का पेपर टू होता है उसमें साइंस और सोसल स्टेडीज होता है तो यह कुश्चिन्स आपको जो बिहार का प्राचीन भारत को कौन सा सासक था इसने अपने अंतिम दिनों में जैन धर्म को अपना लिया था तो आपका एंसर होगा चंद्रगुप्त मौर्या मौरे समाज की कौन सी मुद्ध पचलित थी जो उनकी मुद्रा थी वो क्या थी तो आपका जवाब होगा पड़ असोग का उत्रादिकारी कौन था समराट असोग का उत्रादिकारी कुनाल अर्थिसास्त का लेखर किसके समकालीन था? मौरेकाल के एड्यूकेशन का परिशिद गेंडर कौन सा था? लक्षर शिला मेगस्तनीज की पुस्तक का क्या नाम था? मेगस्तनीज ने पुस्तक लिखे थी, उसका नाम था इंडिका असोग के सिरालेखों में कौन सी भासा थी भासा थी प्राक्षरिट हडपा सप्रता का पता कब और किस ने लगाया 19. सताबदी में अंग्रेजों ने हडपा वासियों की समाजिक वव़स्था का मुख्य आधार गया था परिवार हडपावासियों का समाज कैसा था? मात्री सब्तात्मक था आपके पास options रहेंगे तो आप उसमें इस तरह के से समाज का nature जो होगा वो आप बता जकते हैं मात्री सब्तात्मक ठीक है? आग से पकी हुई मिट्टी को हडपावासी क्या कहते थे? टेरा कोटा बिल्ली का पीछा करते हुए कुट्टे के पंजो के निसान कहां मिले? वो मिले सिंदुकाली अस्थल चन्नुदड़ों में वैदिक गडित का मात्रपूर अंग क्या है? सुल्व सुत्र वेदों की संख्या कितनी है? चार रिगवेद, यजुरवेद, सांगवेद और अधरवेद सबसे पुराना वेद कौन सा है? रिगवेद किस वेद के द्वारा वैदिक संस्क्रित के बारे में ज्यान होता है? रिगवेद के द्वारा भारत के राजजिन में लिखा सत्य में हो जयते किस निशत से लिया गया है? मुंड़क निशत से भारती संगीत का आधी गरंथ किस वेद को कहा जाता है? सामवेद कृष्णा भक्ती का प्रथम प्रधान गरंथ कौन सा है? स्रीमत भगवाद कीता पुराणों की संख्या कितनी है? अठारा वैदिक धर्म का मुख्य लक्षन किस की उपासना था? प्रकृति ठीक है? इस देवता के लिए रिगवेद में पुरंदर सप्तप्रियोग हुआ इंद्र के लिए जैन धर्म वा बौद धर्म दोनों के उपदेश किस के सासन काल में दिये गए? विम्बिसार के ठीक है? प्राजब विम्बिसार होते थे? उनके सासन काल में दिये गए बौद धर्म गरंड करने वाली प्रथम महिला कौन से थी? महा प्रजापती गौतमी गौतम बुद का प्रथम धर्म उपदेश क्या कराता है? धर्म चक्र परिवर्तन देंके धर्म चक्र परिवर्तन गौतम बुद का प्रथम धर्म उपदेश था बौद के गरीत आक्या प्रतीक क्या है? अश्व गौतम बुद द्वारा भिचुडी संकिस्थ अपना कहां की गई कपिल वस्त में सवाल ये बहुत बार पुछा गया है सीटिट में आप से तो ये बॉटेंट तरीके से मान सकता है सुन्यता का सिधान्त किस बहुत दर्शनिक ने प्रतिपादित किया नागर्जुन ने महाबीर स्वामी का प्रतम से से कौन था जमाली प्रतम जैनसभा का आयोजन कहां हुआ पाटली पुत्र में असोग के सिलालेखो को पढ़ने वाला प्रतम अंगरेज कौन था जेम्स प्रिंसस कलिंग युद्ध की विजय तथा छत्रियों का वणन के सिलालेख में तेरह वे जिलालेख में कौन सा सासक जनता के संपर्ग में रहता था ? समराट असोग किस गरंत में चंद्रगुप्त मोरया के लिए वृसल का प्रियोग किया गया ? मुद्रा राचक्ष किस राज्या देश में असोग की व्यक्तिगत नाम का उलेख मलता है मासकी स्रीनगर के स्थापना किस मौर्या सासक ने की थी असोग किस गरंत में सूद्रों के लिए आरेश शब्द का प्रियोग हुआ अर्थ सास्त्र किस ने पार्टिल पुत्र को पोली ब्रोथा कहा था मेगस्तनीज ने मेगस्तनीज के पुस्तक इंडिका जरूर इंपोर्टन्ट है ध्यान रखियेगा मौर्या काल में एग्रा नॉमाई किसको कहा जाता था सडक निर्माण अधिकारी को मौर्या काल में एग्रा नॉमाई किसको कहा जाता था सडक निर्माण अधिकारी को असोग के बारे में जानने के लिए मौत्पूर्ण स्रोथ क्या है सिला लेग भारती लिख की कला नहीं जानते हैं ये किसने कहा था मेगस्तनीज ने बिंदुसार की मित्त के समय असोग एक प्रांध का गवर्नर था वा प्रांध कौन सा था उज्जैन किस सैंधो पुरास्थल से फर्स के निर्मित अलंकृत इटो का प्रयोग किया गया था काली बंगा उत्तरवैतिक काल की जनकारी का स्रोथ क्या है यजुरवेद सामवेद तथा अथरवेद उत्तरवैतिक काल की विसेस्ता क्या है चित्रित घूसर ब्रिंदभान तथा लोहा मनुष्य के जीवन को किन चार आस्रमों में वटा गया ब्रह्मचर, ग्रहस्त, वानप्रस्त था सन्यास नाटकों के मंचन को क्या कहा जाता था सैलूस सैंदो वासी मिठास के लिए किस स्वस्त को प्रयोग करते थे सहत रिगवेद में अगन्य सब्द किस पसू के लिए प्रयोग किया गया गाय सिकंदर महान ने भारत पे अक्रमन कब किया 326 इसाद पूरू भारत में सिकंदर का मुख्यद किस के साथ हुआ पूरस के साथ हुआ पाली गरंतों में गाउं के मुख्या को क्या कहा जाता है भोजक उजयन का प्राचीन नाम क्या था अवंतिका नंदवन्स का संस्तापक कौन था महा पद्मनन प्राचीन भारत में पहला विदेशी अक्रमन किसके द्वारा किया गया इस इरानिया द्वारा मगत का कौन सा सासक सिकंदर का समकालीन था घनानन नंदवंस का अंतिम समराट कौन सा था घनानन विंदुसार ने विद्रोहियों को कुछ लने के लिए असो को कहा बेजा तक्षशिला किस समराट का नाम देवान प्रिदर्शी था समराट असो कलिन का यू तो कब हुआ 261 हीसा पूरू सिंद्धु सब्वता की लोग सबसे ज़्यादा लोग किस देवता पे विसास करते थे मांत्र सक्ति हडपा की सब्वता में मोहरी किस चीज़ की भी बनी थी सिल्खडी से किस स्ताहन में निर्थ मुद्रावाली स्तृती की कान से मूर्थी प्राप्त हुई मोहन जोदोडों से मोहन जोदोडों इस समय कहां स्तित है सिंद्ध पाकिस्तान अद्ध्यत्वात का सिद्धान किस ने प्रितपादित किया संकराचारे ने विसेष्ट द्वैतवात का सिद्धान किस ने दिया रामानुजन ने गौतम बुद्ध का जन्म कब हुआ था 563 इशापुरू लुम्बनी नेपाल में हुआ था गौतम बुद्ध को ग्यान की जानकारी कहां प्राप्थ हुई थी गया बिहार में गौतम बुद्ध की मृत्य पर कब और कहां हुई थी 483 इशापुरू कुसी नगर उत्तरवदेश में गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उत्तरवदेश कहां दिया था सारनाथ वारणसी उत्तरवदेश बुद्ध का साब्दिकर्थ क्या है परकाश्वान गौतम बुद्ध ने अपने उत्तरवदेश किस भासा में दिये पाली भासा में जातक कता हैं किस दर्म से समझने था हैं बहुत दर्म से जैन धर्म के अनुसार कुल कितने तिर्थंकर हुए 24 पुर्टगालियों ने अंग्रेजों को बंबई दहेज के रूप में किस वर्ज दिया था 1661 इसा में भारत में सबसे पहले आने वाले और सबसे बाद में जाने वाले यूरोपी कौन थे पुर्टगाली पुर्टगाली समराजे का वास्तविक संस्थापक कौन था अल्बुक कर्क इस बंगाल के नबाब के समय प्लासी का युद्ध हुआ था सिराज दौला पानिपत की लड़ाई में मैराधन की हार का सबसे अधिकलाब इसको मिला इस्ट इंडिया कंपनी को मुगल समराज के अंतरगत आने वाले प्रांतों में सारवदिक संपन राज जिकौन था बंगाल इजारे दारी पर था किसने शुरू की थी मुरसित कुली खान ने खेती के लिए किसानों को किसने अग्रिम कर्ज देना शुरू किया तकाबी गर्ज लोन इसके सासनकाल में बंगाल को भारत का स्वर कहा जाने लगा था अली वर्दि خान किसने सरकारी कह जाने का ट्रांस्पर मर सीधा बाद से कलगता किया था वारेन हेंस्टिंग सर ने किस मौरय राजा ने दक्कन पर विज़े प्राब्द की थी उनाल ने मेगस्तनीज द्वारा अपनी पुस्तक में समाज को कितने भागों में बाटा गया था पांच अर्थसास्त किस से संबंदित है राजनीतिक नीतियों से पाटली पुत्र में चंदरगुप्त मौर्या का महल किसका बना था लकडियों का किस अब लेक में ऐसे दोता है कि चंदरगुप्त का प्रभाव पश्चिम भारत तक फैला हुआ था रुद्र दमन का जूना गड़म लेक सरप्रतम भारती समराज किस ने स्थापित किया था चंदरगुप्त मौर्या ने किस स्थम्ब में असोग ने स्वयम को मगत का समराज बताया भावब्रू स्थम्ब में उतरखण में असोग के सलले कहां इस्तित है कालसी में देरगुप्त हडप्त सबिता की खूच सबसे पहले किसने की थी दैराम साहिनी ने सिंदुगाटी सबिता का स्थान काली बंगा किस प्रदेश में है राजस्थान हडप्त सबिता की खूच किस वर्स हुई 1921 सिस्वी में हडप्त सबिता की इटो का अलंकरन किस स्थान से प्राप्थ हुआ काली बंगा सिंदु सपिता में एक बड़ा स्थान घर कहा मिला मोहन जोड़ो में सिंदु घाटी सपिता की मुत्रा पर किस देवता का चित है आध्य शिव का मोहन जोड़ो को एक अनिनाम से जाना जाता है मिर्थकों का टीला सेंदव अस्तिलों के उत्खनन से प्राप्त मोहरों पर किस पसू का प्रिक्रिणान हुआ बैल सिंदु सबिता का कौन सा स्थान भारत में स्थेता है लोथल सरग वाला अहमदाबाद गुजराद बाकी पाकिस्तान में चला गया है भारत में चंडी की उपलबता के सबूत कहां मिले हैं हडपा की संस्क्रिक्ट में किस सासक को उग्रसेन कहा जाता है महा पद्मनन्द सिकंदर के साथ भारत आने वाला अदिहासकार कौन था हेरोडोटस कासी और लिच्छिवी का विले मगद समराज में किसने किया अजाद सत्र ने अजाद सत्र का उपनाम क्या था पुडिक अजाद सत्र किस धर्म का नई था बोध धर्म का अजाद सत्र की हत्या किसने किया उदैीन ने अजाज सत्रु गद्धी पर कब बेठा 429 इसापूर में घहना नंद के बाद सासन किसने प्राप्त किया चंद्रगुप्त मोर्यान्या हिंदु धर्म का आधार कौन से ग्रंत है वेद हिंदु धर्म की पवित्र पुस्तके कौन सी है रामायड महभारत वेद पुराण पान्डिचेरी के स्थापना किसने और कब की थी? 1674 इस्वी में फ्रांसेस मार्टिन ने की थी अंग्रेजों ने पांडिचेरी को फ्रांसीसियों से कब चीना? 1761 हिस्वी में भारत का फ्रांसीसी गवर्नर कौन था? डुपले किस संदी के बाद करनाटक का दूसरा युद्धु विराम हुआ पंडिचेरी की संदी निकोबार दिल पर से अपने अधिकार किसने अंग्रेजों को बेज दिये डेनिस कंपनी ने 1861 इस्वी में मदरास के संस्थापक कौन थे? फैंको मार्टिन डेनमार्क इस्ट इंडिया कंपनी कि स्थापना कव हुई थी? 1611 इस्वी में मांडा किस नदी पर इस्थे थे? चिनाब नदी पर भडपव कि सबिता का प्रमुक स्तल रोपड किस नदी पर इस्थे थे? सिंदु सपिता के स्तहल में, घरों में, कुऊं में, उसे इसमीले मोहन जुदुरों में सिंदु सपिता की प्रमुक भसल कौन सी जौ और गेहूं मुगल काल के सरपृथम किस सहर में अंग्रेजों ने अपने कार खाने स्थापित किये सूरत करनाटक संकीत का पितामा किसे कहते हैं, पुरंदर दास किसके सहसनकाल में पृथम चीनी यात्री आया था, वाहयान आया था, चंद्रगुप धूति के सहसनकाल में मुगल सासकों में किसे प्रिंस आफ बिल्डर्स के नाम से जाता है, सह जहां आग्रा के जामा मस्जित का निमान किसने कराया था सहजादी जहां आरा बेगम किस सिख गुरु ने फार्सी भासा में जफर नामा लिखाता गुरुगविल सिंगी ने पुरुनानक का जीवन किस परिचे किस सिख गुरु ने लिखाता गुरु अर्जिन देर ने करनाच के लिए ट्रिप्लेट स्ट्रगल कौन-कौन सी ताकतोदार रड़ा गया महराज हर्सवधन के सासनकाल में करनाच पे नियंतर भारत पर प्रभुत का प्रतीक मन जाता है अर्भों के अक्रभुन के उपरांत भारती प्रादीव के अंतरगत तीर महत्पून सक्तियां थी गुजरात के राजकुताना की घुर्जर परतिहार दक्कन के राजकूर और बंगाल के पालवल्स प्राचीन काल में महा जनपत किसको कहते थे प्राचीन महा जनपत प्राचीन काल में राज या प्राससनिक जनपतों को कहते थे उत्तरवैदी काल में कुछ जनपतों का उलेक मिलता है महा जनपतों के सासर किशान व्यापारी सिल्पकारों से निमित करवसूलते थे पढ़ते व्यापार वाड़े जनेकरिस में अधिसेश उत्पादन को बढ़ावा दिया जिससे नगरी अर्थवस्था का जन्ववा चंपा स्रावस्ती कासी को सामभी आधि बढ़े नगरों का जन्ववा यह हमारी कुछ important questions थे जो seated paper 2 में आपसे direct पूछे जाय सकते हैं तो और जो BPSC Teachers Equipment का exam है वहां भी यह questions direct आपसे पूछे जा सकते हैं तो इन questions को memorize कर लेजएगा समझ लेजएगा आपके examinations में अगर यह questions आएंगे तो आपसे छोटने नपाएं और यह most important questions है एसी series BPSC Teachers Equipment और seated 2 तो कि दोनों exam आजपास हैं seated 2 का exam और seated का exam 20 अगस्त को है और BPSC का exam तेज से 27 के बीच में हैं तो दोनों examinations पास में हैं BPSC ने बहुत सारे candidates को allow किया है जो seated जिनका clear नहीं है वो appearing है उनको भी दोनों candidates के लिए examination बहुत important है ठीक है तो चैनल पर अगर नए है तो subscribe जरूर कर लिजएगा आपको ऐसी videos हम regular provide करते रहेंगे तो मिलते हैं next video में